Hello children, welcome to Daksh online classes. हमने अपने chapter seven class six getting to know plants में अपने पिछले वीडियो में कैटेगरीज ऑफ प्लांट्स के बारे में समझा था, जहां हमने अलग-अलग जितने भी प्लांट्स थे उनको उनकी जो विशेषताएं हैं, जो उनकी अलग-अलग जो उनकी अलग-अलग स्ट्रक्चर थे उनके हिसाब से उनको कैटेगरी में बांटा था। अब हम जो अपनी इस वीडियो में आज उनके बारे में और थोड़ा यहाँ समझेंगे। जैसा कि मैंने आपको पहली वीडियो में बोला था, हर्ब, श्रब और जो ट्री हैं उनको हम यहाँ कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं। Plants with green and tender stems are called herbs. ऐसे प्लांट्स जिनकी जो स्टेम होती है, जो तने होते हैं, बहुत ही ज़्यादा ग्रीन और टेंडर होते हैं, उन्हें क्या बोलेंगे हम? Herb. Okay, herbs. They are usually short and may not have many branches. ये ज़्यादातर छोटे होते हैं, ओके, और इनमें बहुत ज़्यादा जो ब्रांचेज हैं, जो शाखाएं हैं, वो नहीं पाई जाती। और कुछ ऐसे भी होते हैं जिनमें पाई जाती हैं पर उतनी नहीं पाई जाती। Some plants develop branches near the base of stem. और कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनमें ब्रांचेस उनके बेस, जो स्टेम के बेस से ही स्टार्ट हो जाती हैं, जो शाखाएं हैं वो तने से ही स्टार्ट हो जाती हैं। The stem is hard, stem hard तो होती है but not very thick, but बहुत ज़्यादा थिक नहीं होती। Such plants are called shrubs. तो ऐसे प्लांट्स को हम क्या बोलेंगे? श्रब्स। ओके, ऐसे प्लांट्स को हम श्रब बोलते हैं। इनको हिंदी में बोला जाता है झाड़ियाँ। झाड़ियाँ देखी होंगी आप लोगों ने। Some plants are very tall and have hard and thick stem. अब कुछ ऐसे प्लांट्स जो बहुत ज़्यादा टॉल होते हैं, ओके, एंड बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं एंड जो थिक स्टेम वाले होते हैं, okay. The stems have branches in the upper part. और जो स्टेम में जो ब्रांचेस होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा अपर पार्ट पर होती हैं, much above the ground. Okay, much above ground means बहुत ही ज़्यादा ऊपर, जो ग्राउंड लेवल है जहाँ पे वो ट्री लगा होता है उससे बहुत ऊपर जो उसकी ब्रांचेस हैं बहुत ऊपर जाके निकलती हैं। आप लोगों ने जो ट्रीज देखे होंगे उनमें जो उसकी ब्रांचेस हैं वो बहुत ही ज़्यादा ऊपर जाके निकली हुई होती हैं। Such plants are called trees. तो ऐसे प्लांट्स को हम क्या बोलेंगे? ट्रीज। जो आपने seven, seven point figure, figure number seven point three पर देखा हो, जो सी नंबर का प्लांट्स है। Based on the above characteristics, can you now classify the plants listed by you and complete column 4 in table 7.1? अब हमने इतनी सारी जो उनकी, अ, इस, जो उनकी कुछ कुछ ऐसे, अ, जो विशेषताएं थीं, जैसे कि हर्ब, श्रब और ट्री, इनमें हमने डिफरेंस जाने और इनको कैरेक्टर, उनकी कैरेक्टर के हिसाब से डिवाइड भी किया कि कौन सा किस टाइप का होता है। ओके, हर्ब क्या होती है, श्रब क्या होता है, इसमें ब्रांचेस कहाँ से आती हैं, इसमें कहाँ से ब्रांचेस आती हैं, कितना इसका स्टेम मोटा होता है, कितना इसका थिक होता है। ओके, तो ये सारी चीज़ें हमने यहाँ जानी। तो अब हम इनको अच्छे से क्लासीफाई कर सकते हैं अगर हमसे कोई इस चीज़ को पूछे।
Based on the above characteristics, can you now classify the plants listed by you and complete column 4 in table 7.1? तो जो जैसा कि मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में चैप्टर 7 की फर्स्ट वीडियो में जो कॉलम 4, जो टेबल का कॉलम 4 छुड़वाया था, जो हमने कहा था कि हम इसे बाद में करेंगे, तो अब आप इसमें अच्छे से इसको क्लासीफाई भी कर सकते हैं। ओके, तो अब आपको इसमें इसको क्लासीफाई करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं जाने वाली। ओके, Paheli wonders what kind of stem the money plant, beanstalk, ground plants and grape vines have. अब पहेली यहाँ बहुत ही यहाँ जानना चाहती है कि जो मनी प्लांट होते हैं और जो सेम होती है आप लोगों ने खाई होगी, और जो लौकी होती है तथा जो ग्राउंड प्लांट्स होते हैं तथा जो अंगूर के जो तने, जो उसकी अंगूर की जो प्लांट्स होते हैं, जो उनकी जो वाइन्स होती हैं, जो उनकी लताएँ होती हैं अंगूर के जो फल की, तो वो कैसे यहाँ पे अपने आप को, अ, सर्वाइव करती हैं या फिर वो कैसे उगती हैं या कैसे ग्रो करती हैं। Do observe some of these plants, how are these different, different from a herb and a shrub और अ ट्री। अच्छा, वो यहाँ यह भी जानना चाहती है कि हर्ब से ये कैसे अलग होते हैं, श्रब से कैसे अलग होते हैं और ट्री से कैसे अलग होते हैं। ये सारी चीज़ों में, ये तीनों चीज़ों से इनमें क्या डिफरेंट है। Why do you think some of them need support to climb upwards? तो इनको ऊपर चढ़ने के लिए या उगने के लिए या ग्रो करने के लिए इनको सहारे की ज़रूरत क्यों होती है? Okay, plants with weak stems that can not stand upright but spread on the ground are called creepers. Okay, कमज़ोर तने वाले पेड़ पौधे सीधे खड़े नहीं हो सकते। ओके, जो कमज़ोर तने होते हैं जैसे कि मनी प्लांट सपोज, जैसा कि हमने यहाँ समझा, जो मनी प्लांट्स होता है वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर तने का होता है। ओके, तो ये सीधे खड़े नहीं हो सकते। ओके, तो इनको हम क्या बोल, बट जो उनकी जो सा-, जो, अ, that can not stand upright but spread on the ground, बल्कि ये ग्राउंड में पूरी तरीके से फैले हुए होते हैं, तो इनको हम क्या बोलेंगे? क्रीपर्स। अभी हमने सिर्फ तीन चीज़ों के बारे में यहाँ समझा था, हर्ब, श्रब एंड ट्री, लेकिन अब यहाँ पे क्रीपर्स भी है और क्लाइंबर्स भी है, जिसको अभी हम समझने वाले हैं। While those take support and climb up are called climbers. अब कुछ ऐसे भी हैं जिनको सपोर्ट की ज़्यादा ज़रूरत होती है और चढ़ने के लिए, ओके, उनको हम क्या बोलेंगे? क्लाइंबर्स। कुछ ऐसे होते हैं जो नीचे ही फैले हुए होते हैं और उनकी जो स्टीम है बहुत ज़्यादा वीक होती है, वो रहते हैं क्रीपर्स। और जिनको ऊपर चढ़ने में मदद मिलती है और जो चढ़, जो किसी और दूसरे पेड़ की सहायता से उस पर ग्रो करते हैं या और बड़े हो जाते हैं, तो वो होते हैं climbers. These are different from the herbs, shrubs and tree. तो ये फ़र्क है जो हर्ब से, श्रब से और ट्री से, इन सभी में ये सारे अंतर हैं। Perhaps there are some plants in your school or at home take that you take care of. हो सकता है कि आपके घर के बाहर या घर में या आपके स्कूल में ऐसे प्लांट्स हों जिनकी आप केयर करते हो। किस टाइप के? क्रीपर्स और क्लाइंबर्स। हाँ, ऐसे हमारे घरों में जो स्कूल है उनमें ऐसे प्लांट्स ज़्यादातर होते हैं। सपोज मनी प्लांट्स, ओके, ये सबके घरों में मोस्टली देखने को मिलता है, तो आप उनकी ज़्यादा केयर करते होंगे। Write down the names of any.
any two trees. आपको ऐसे ऐसे टू ट्रीज के नेम लिखना है, ओके, ऐसे टू श्रब्स के नेम लिखना है, ऐसे टू हर्ब्स के नेम लिखना है और क्रीपर्स के भी नेम लिखना है ग्रोइंग इन योर हाउस और स्कूल्स, और जो कि आपके स्कूल और हाउस में, या फिर आपके गार्डन में, घर के गार्डन में जो ग्रो कर रहे हैं उनके नेम लिखना है। तो आपको यहाँ पे एक लिस्ट बनानी है इन्हीं जो ट्रीज़ की, श्रब्स की, हर्ब्स की और क्रीपर्स और क्लाइंबर्स की। ओके, तो आप अच्छे से इस वीडियो को समझ पाए होंगे और आपको इन सब सारे के सारे जितने भी जो हमने चीज़ें समझी हैं उनके एग्जाम्पल के तौर पर दो दो नेम देना है। ओके, यही आपका वर्क है।